राजधानी दिल्ली के तिलक नगर इलाके में शुक्रवार सुबह एक महिला की लाश मिलने से हड़कंप मच गया। पुलिस को इस बात की जानकारी मिली और पुलिस तुरंत मौका वारदात पर पहुंची। महिला की लाश को अस्पताल पहुंचाया गया पोस्टमार्टम के लिए। इसके बाद पुलिस ने जब छानबीन शुरू की तो सीसीटीवी में पुलिस को एक सेंट्रो कार नजर आई। यही वो सेंट्रो कार है जो पुलिस को उस सीसीटीवी के अंदर नजर आई थी। इसके बाद इसकी डिटेल्स निकाली गई और पुलिस ने गुरप्रीत नाम के एक शख्स को हिरासत में लिया। उससे जब पूछताछ की गई तो गुरप्रीत ने अपना गुनाह कबूल किया और गुरप्रीत ने बताया कि महिला की हत्या उसी ने की थी। और जब पुलिस ने महिला के बारे में जानकारी जुटाना शुरू किया तब पुलिस को यह पता चला कि जो महिला है वो स्विट्जरलैंड की रहने वाली और गुरप्रीत को वो पहले से जानती थी। दरअसल पूछताछ में गुरप्रीत ने यह भी बताया कि वो महिला को पहले से जानता था और उसको ये शक था कि जो महिला है उसके जो रिलेशन है वो किसी और के साथ हो गए है। यही वजह है कि गुरप्रीत ने उस विदेशी महिला को स्विट्जरलैंड से यहाँ India बुलवाया घुमाने के बहाने और उसके बाद महिला की हत्या कर दी और उसकी लाश को इस सेंट्रो कार के अंदर रखा। तो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक लाश एक दो दिन तक इसी सेंट्रो कार में रही। गुरप्रीत लाश को ठिकाने लगाना चाहता था लेकिन उसे जगह नहीं मिल रही थी। यही वजह है कि उसने गाड़ी को निकाला और लाश को तिलक नगर इलाके का जो एमसीडी स्कूल है वहां पर लाश को डंप करके वहां से फरार हो गया और उसने गाड़ी को भी जो, जो था वो भी वहीं पर छोड़ दिया। इसके बाद गुरप्रीत जो दूसरी आप नैनो कार देख रहे हैं इसका इस्तेमाल कर रहा था। फिलहाल जो भी अभी तक बयान गुरप्रीत ने दिए हैं पुलिस उसको वेरीफाई कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि क्या गुरप्रीत सच कह रहा है या फिर झूठ कह रहा है। फिलहाल अभी गुरप्रीत पुलिस की गिरफ्त में और उससे लगातार पुलिस की जो टीम है वो पूछताछ कर रही है। कैमरामैन मनोज कुमार के साथ मनोज वर्मा, ABP news, दिल्ली।